सरस्वती कुमारसा नंबर एक दोरण आठ विशे विग्णेन टेक्नोलोजी प्रकरण साथ वनस्पतियों और ने प्राणियों नू शवरक्षन आपने आगणना दोरण सात्मा बुजो तेमज पहलिये प्रोफेसर अहमद तेमज टीबू साथे जंगलनू ब्रह्मन करियो हतु ते पोताना सहाध्याईयों साथे तेमना अनुबवों वहेच्वा खुबज उच्शुतुक हता वर्गना बिजा विद्यार्थियों पन पोत्पोताना अनुबव बताव्वा अत्यंत उस्तुक हता कारण के तेमाथी किटलाक बरतपूर अभ्यारण ब्रह्मन करवा गया हता किटलाके काजीरंगा राष्टिय उद्यान लोक्चाउ वाइल्ड लाइफ अभ्यारण तथा ग्रेट निकोबार बायोस्फियर रिजर्व तेमाज वाग शौरक्षित विस्तार बगेरे विशे शाब्लियों हतु वन नाबुदी अने तेना कारण आपनी प्रुथवी पर विविद प्रकार नी वनस्पतियो तेमाज प्राणियो जोवा मले चे तेमाणव जातीने टकी रहवा माटे तेमज सारिरिते रहवा माटे आवश्यक छे अजे आसजीवो ना अस्तितव माटे वन नाबुदी एक मोटो खत्रो बनी गयो छे वन नाबुदीनों अर्थ एचे के वननों नासकरीने प्राप्त जमिननों अन्य कारिय माटे उप्योग करवो अपने जानिया चे हाल दिन प्रती दिन वस्ति वधाराने काराणे आ समस्या उभिधाई रेली चे वन मां वुरुक्षोर्णे कापणे निचेना उद्धिर सेथी करवा मां आवे चे एक खेती वाडी माटे जमिन प्राप्त करवी घर ते मजकार खानावनों निर्मान करवा माटे लाकडाना फरनीचर बनावा तथा बरतर्ण माटे उप्योग करवा माटे क्यारेक दावानर ते मज़ भयंकर दुषकार पन किटलाक कुद्रती वन नाबुदी ना कारणों छे आप जानों छो थोड़ा समय पहला अमेरिका मा जंगल मा आग लागता किटलाई रुक्षो बरिने खाख थी गया हाता आवा किटलाई प्रसंगो दर वर्षे विविद विस्तारों मा विविद देशों मा फ्रुथ्वी उपर बनता रेता होई छे आ यादी ने कुद्रती तेमज मानव सरजीत मा वरकी कुरत करी नोटबुक मा नोधो वन नाबुदी ना परिणामों पहलिये तेमज बुजोये वन नाबुदी ना कारणों ना परिणामों याद करवानों प्रयास करयो तेमने याद छे के वन नाबूदी थी प्रुथवी पर तापमान तेम प्रिय प्रदुषन ना स्तर्मा सतत वधारो थाई छे तेना थी वातावरण मा कार्मन डायक्षाइड ना स्तर्मा वधारो थाई छे भूमिय जर्णो गटाडो थाई छे तेना थी ख्याल आवे छे के वन नाबूती थी प्राकृतिक संतुलन पण परपण प्रभाव पड़े छे जो रुक्षोनी आ प्रकारेज कापणी सतत चालती रही तो वर्साद तेम जुषकार जेवी कुद्रती आफ़तोनी संभाव ना वदी जाये छे याद राखो के वनस्पतीने प्रकास रहुश्रेशन माटे कार्बन डायोक्साइड नी जरूर होई छे ओछा वुरुक्ष नो अर्थ ए छे के कार्बन डायोक्साइड ना उप्योग मा घटाडो थवो जेना थी वातारण मा तेनी मात्रा वदी जाये छे कारण के कार्बन डायोक्साइड प्रुथवी द्वारा परिया परावर्तित उस्मिय विकिरणोंने सोशीले छे अने एटले तेनी मात्राना वधाराना कारणे प्रेणा में ग्लोबल वर्मिंग जेवी घटनाओ जोवा मले छे प्रुथवी ना तापमान मा वधाराथी जल चक्रनू संतूलन खोरवाई जाये छे अने वर्साद मा गटाडो थाये छे चेना कारणे दुषकाल आवे छे भुमीना गुणतर्मों मा परिवर्तननों मुख्य कारण वन नाबुदी छे कोई पन क्षेत्र मा भुमीना भवतिक गुणतर्मों पर वनस्पती उचेर अने व्रुक्षोनी असर पड़े छे आप दोरण सात मा आपने अभ्यास करी गया छिये के व्रुक्षो केवी रिते जमीनना धोवाण ने अटकावे छे भुमी पर व्रुक्षोनी मात्रा गटवाना कारणे भुमीनु धोवाण सतत वदी रहु छे भुमीनु उपणनु पड एलेके स्तर ए दूर करवा थी तेया निचेना सक्खत पत्थरो ना स्तरो देखाये छे जेना थी भुमी मा सेंद्रिय पदार्थो एलेके सडता कारणिक पदार्थो नो चतत गटाडो थाई छे तथा तेनी फ़द्रूपता मा पण गटाडो थाई छे दिमे दिमे फ़द्रूप भुमी रण मा फेरवाई जाई छे आकरियाने रण निर्मान कैवामा आवे छे वन नाबुदी ना कारणे भुमीनी जलसंगरहक्षमता मा पण गटाडो थाई छे तथा भुमीनी उपर्णा पडणी मार्फते निचिना स्तरोमा पाणी प्रवेश्वानी क्रियामा असर उभी थाई छे जेना परिणाम स्वरूपे पूर आवे छे भुमीना अन्य गुणदर्मो जेवाके पुशक्तत्वो बंधारण वगेरे पर वन नाबुदी नी असर थाई छे आप जानों चोयें चोमासामा मुटा पागे सवराष्टना घणाबदा गामों मा सतत किटलाई दिवसो सुधी नदियोनू पाणी भराई रहे छे आपी जुकाई नहीं पन भुमीनी जल संग्रक्षमताना कटाडाने कारणे बंधु होई छे आपने दोरण सात मा अभ्यास करेओ के वन माथी अनेक उत्पादनों थाई छे ते उत्पादनों नी यादी आपने आपनी नोट्बुक मा लखवानी छे अने जो आपने व्रुक्षोने सतत कापता रहे शुँ तो शुँ आ उत्पादनों नी भविश्यमा तंगी नोट्पन सामनों करवो पड़ छे अई विशे आपे विचारवानों रह्षे वन तेमज वन्य जिवोनों संरक्षण वन नाबोदी नी असरो जान्या बाद पहली बुझो चिन्तित हता ते प्रोफेसर अहमद पासे गया तथा तेओ ये पूछियू के वन तेमज वन्य प्राणियों ने केवी रीते बचावी शकाई जीवावरण ए प्रुथ्वी नो एक भाग छे कि जेमा सजीवो वस्तवाट करे छे अथवा जे जीवन ने आधारा पे छे जेव विविदतानो अर्थ ए छे के प्रुथ्वी पर पोताना प्रुथ्वी पर जोबा मरता विविन सजीवो तेओ नी वच्चे आंतर सबंध अने तेओ नो परियावरण साथे नो सबंध एटले के जेव विवित्ता परियावरणिया संतुलन आहाल जार केवामा आवे छे दरेक सजीव ए अन्य सजीव अथवातो निर्जीव उपर आधारित होई छे प्रोफेजर अहमदे तेमना वर्गना विद्यार्थियो माटे पंचमडी जेव वावरण शुरक्षित क्षेत्रनी मुलाकात माटे पसंदगी करी अने आख्षेत्रनी वनस्पतियो अने प्राणियो उपरी हिमाले नी सुरुखलाओ तेमज निचान वारा पश्चिम घाट विस्तारना प्राणियो अने वनस्पतियो ने समान छे आ विस्तारनी जेव विविदता आगवी छे तेओ ये त्याना वन कर्मचारी श्री माधवजी ने जेवावरण सुरक्षित क्षेत्रमा विद्यार्थियो नियू मार्गत नीर्दर्षन करवानो अनूरोध कर्यो तेओ ये जनावियू के जैविक महत्व धरावता क्षेत्रनो सुरक्षन इटले के बच्चाव ए आपणी राष्टिय परंपरानो एक भागज छे ते विशे वदूमा माहीती आपी अने वागर चाईए माधव जीए विद्यार्थियो ने समझावियू के आपणा व्यक्ति गत प्रयतनो तेमज समाजना प्रयतनो थी विशेश सरकारी संस्थाओ पन वन तेमज वन्य प्राणियो ना रक्षण माटे कारियरत छे सरकार तेओनी सुरक्षा अने संरक्षण हेतु माटे नियम पद्धतियो अने योजनावो बनावे छे वन्य प्राणियो अभियारणिय राष्टिय उद्ध्यान जेवावरण सुरक्षित क्षित्र वगेरे वनस्पतियो अने प्राणियो माटे संरक्षित तेमज सुरक्षित क्षित्र छे वनस्पतियों अने प्राणियों अने तेमना निवासोंने शौरक्षन माटे तेमने सुरक्षित शेत्र जाहेर करवामा आवेल छे जेने अभ्यारणिय राष्टिय उद्यान अने जेवावरण आरक्षित विस्तार कहिये चीये ब्रुक्षारो पन, खेती, चर्वू, ब्रुक्षोनी कापणी, सिकार, चामडू प्राप्तकरवा माटे सिकार वगेरे आक्षेत्रों मा प्रतिवंद होई छे अभ्यारणिय एवो विस्तार के ज्या प्राणियों तेमज तेना निवास कोई प्रकार ना खलेल थी शुरक्षित होई छे ज्या तेमना पर कोई प्रकार नी पाबंदी होती न थी राष्टिय उद्यान वन्य प्राणियों माटे आरक्षित क्षेत्र के ज्या ते स्वतंत रुपे निवास तेमज प्राकृतिक संधा संसाधनों नो उप्योग करिशके छे तेने राष्टिय उद्यान कहे छे जेवा वरण आरक्षित क्षेत्र वन्य सजीवो वनस्पतियो तेमज प्राणियों अने ते विस्तार ना आदिवासियों नो पारंपरिक रिते जीवन परियाई हेतु माटे विस्तार शुडक्षित विस्तार एलेके क्षेत्र जेने जेवा वरण आरक्षित विस्तार कैवामा आवे छे जेव आरक्षित विस्तार ना आरक्षिन माटे जेव आरक्षिन विस्तार बनावामा आवे छे जेम के तमे जानों छो के जेव विवित्ता एटले कोईपण क्षेत्र मा जोवा मरती बदीज वनस्पतियों प्राणियों अने सुक्ष्म जिवोंनी विपीन प्रजातियों कोईपण क्षेत्र नो जेव आरक्षित विस्तार ते क्षेत्र नी जेव विविदिता तेमज संस्क्रूती ने जालवी राखवामा साहायक होई छे कोईपण जेवावरण आरक्षित विस्तार नी अंतरगत अन्य सुरक्षित विस्तार पन होई शके छे पंचमडी जैवावरण आरक्षित विस्तारमा साथ्पुडा नामनो एक राष्टिय उद्यान तथा बोरी तेमज पंचमडी नामना बे वन्य प्राणी अभ्यारणिय आवेला छे तमारा जिल्ला राज्जिय तेमज देशना राष्टिय उद्यानो वन्य प्राणी अभ्यारण तेमज जैवावरण सुरक्षित प्रदेशोनी संख्या सोधो तथा तेमना नाम लखी आक्षित्रोने तमारा राज्जिय तेमज भारतना रेखाचित्रमा दर्शावो आप नीचे चुईशको छो के पंज जमलि जैवावरण विस्तार मा क्या केविरिते जुए रहिला छे सजीव सम्पती वनस्पたい शुरुष्टी अने प्राणी शुरुष्टी सजीव सम्पती मा वनस्पती प्राणीयों अने सुक्ष्म जीवों नो समावे स्ताई छे सजीव संपती उनह प्राप्य छे, तेथी तेनो विवेक पुर्वक उप्योक करवामा आवे, तो तेनों प्रमाण जलवाई शके छे, वनस्पती, प्राणियों अने सुक्ष्म जीवो वगर आपनों जीवन संभवी शके तेम नथी, सजीव संपती मा आपने वनस्पती अने प्राणियों विशे अभ्यास करिये, वनस्पती, वनस्पती सुर्य शक्तीनों उप्योग करीने सव सजीवो माटे खोराक पुरो पाड़े छे, ते उप्रांत तेमा थी बढ़तन नों लाकडू, रेशा, दवावो, कागर, रबर, वनस्वत्ती तेल, अने अन्य पैदाशो पन मली रहे छे, खेती वाडी मा उगाडवा मा आवती, अने जंगल मा कुद्रती रिते उकती, बधीज वनस्पतीयों नों समावेश वनस्पती संपती मा थाय छे, आपना देश मा खुबज सम्रुद्ध अने वेवीध्य पूर्ण वनस्पती संपती छे, आपना देश मा लगबग 675.1 लाक हेक्टर मा जंगलो आवेला छे, जे आपना देश नी जमीन ना त्रेविष्ट का विस्तार मा छे, परन्तु हाल क्रमशह आ जमीन मा गटाडो थतो जाय छे, आपना देश मा प्राचिन कार्थीज जंगलनू महत्व छे, जंगल हापणने गणी रिते उपियोगी छे, 1. मकानोंनी बनावट अने सजावट माटे इमारती लाकडू पुरू पाडे छे, 2. कागर नी बनावट माटे कागर उद्योग ने काचो माल पुरू पाडे छे, 3. वन्य जीवोनी जारावणी माटे उपियोगी छे, 4. वात्तावरण मा अक्सिजन अन्य कार्बन डायक्साइड नू प्रमाण जाळववा माटे उपियोगी छे, 5. प्रुथ्वीना तापमान अने जल्चक्र नी जारावणी करे छे, 6. मानवने उपियोगी फळो, अउशदियो अन्य अन्य पैदासो पुरी पाडे छे, 6. जंगल मा वनस्पतिनी जारावणी खुबज अगत्यनी छे, 7. जंगलना घणा मोटा विस्तार माथी, मोटा पाए वनस्पतिने कापी नाखवा माँ हावे छे, 8. तेने वनकटाई कहे छे, तेना परिणाम खतर नाख होई छे, 9. जंगलनी जारावणी माटे सामाजीक वनिकरण अने फार्म फोरेस्ट्री जेवा कार्यक्रमों हाथ धरवा माँ आवे छे, 10. जंगलनी जारावणी माटे लोकोनी जागरूती पण जरूरी छे, लोकोना साथ, सहकार अने समझ वगर जंगलना रक्षन, उप्योग अने विकास सक्य नथी, 10. प्राणियों बधाज प्राणियोंनो समावेस प्राणी संपती मा ठाए छे, जेमा सस्तन, पक्षियो, सरिश्रूप, माचलियो, कीटको, अने मृदूकाई, वकेरे प्राणियोंनो समावेस ठाए छे, प्राणियों आपणने दूद, मास, इंडा स्वरूपे, प्रोटिन पुरूपाडे छे, प्राणियोंनो उप्योग, खेतीवाडीमा भारवाहन करवा, परिवहनमा करिये छिए, प्राणियों आपणने चामडू तथा, उन, जिवा, पुरा पाडे छे, दरेक वन्य जीवननो आर्थिक जीवन होवा उप्रांत, ते तेना निवसंत न्त्रनी आहार जारनी एक महत्वनी कड़ी छे, वन्य जीवननो सौथी वदू महत्व, ते जनिन बैंग तरीके, शिद्ध थैशके, तेमा छे, मानस, खेती, पसू पालन, मत्से उद्योग, मर्गा पालन, वगेरेमा प्राणियोंनी जातियो विक्षावी, तेनो उप्योग करे छे, तेमनी रोग प्रतिकारक शक्ती मर्यादित छे, आथी हवे एवी जातियोंनी सबंदित वनस्पतियो शोधी, तेनो उप्योग रोग प्रतिकारक शक्ती वदे, तेवी जातियों पैदा थाए, ते माटे करवामा आवे छे, हाल ना बायो टेक्नोलोजी अने जनिन इजनेरी विध्याना विकास्तने लिधे बविश्यमा कोईपन सजीवनू जनिन उप्योगी साबीत थैशके छे, तेथी दरेक सजीवने तेना कुद्रति निवास्थान मा जालवी राखवा जरूरी छे, वाग अने सिहनी परियावरण मा अकत्यता, वाग अने सिहनी शक्तिशाली मासा हरी प्राणियों छे, ते त्रूना हरी प्राणियों अने नाना वन्य प्राणियों नो सिकार करीने पोतानो खोराक मेडवे छे, आथी वन्य जीवोनी संक्या नियंत्रित रहे छे अने तेमनों संतूलन जड़वाई रहे छे वाग अने सिहनों अस्तित्व जोक्मावाना कारणों प्यलू कारण मानवी शोक माटे वाग अने सिहनों सिकार करे छे विजुकारण मानवी भाग अने सिहनों सिकार करी तेना चामडा नहोल अने सरीडना अन्य अंगो वेची मोटी कमाणी करे छे त्रण जंगलों नास्ततो होवाथी तेना कुद्रती रेठान चिनवाई जाये छे अने स्थरांतर करवू पड़े छे त्या अनुकूल न आवववाथी तेमनी संख्या सतत गटी रही छे चोथू जंगलों नास्तवाथी त्रुणाहरी प्राणियोंनी संख्या गटी रही छे आथी वाग अने सिहने पूर्तो खोराक मरतो नो होवाने कारणे पन तेमनु अस्तित्व जोखम मां मुकायू छे पाच उद्योगों अने वस्तिवधारान लिदे जंगलों वस्वाट अने उद्योगनी नजिक आवता गया छे तेथी प्रदुशित वातावरण अने गोंगाट थी आलोग्यनी जारवनी तेमन संवनन माटे प्रतीकूर्ता उभी थवा थी तेमनी संख्या मां सतत घटाडों थतो गयो छे अने तेमनु अस्तित्व जोखम मां मुकायू छे जे वावरण आरक्षित विस्तानु ब्रह्मन करता करता त्यानी इल्लत्रीनु द्रश्य रडियामनु जोबा मले छे त्या उचा उचा सागना प्रुक्षो तेम जवन्य प्राणियोंने जोईने खुश छे जवाई एक विद्यार्थिये ससलाने जोई तेने पकडवा प्रयत्न करवा तेनी पाचर दोडे छे तेने अटकावता प्रोफेसर समझावे छे के प्राणियों पोताना निवास्तान माज खुश रहे छे आपने तेमने हैरान परेशान करवा जोई ये नहीं त्याना अधीकारी श्रिये जणाव्यू के केटलाक प्राणियों तेमाज वनस्पतियों कोई विशिष्ट विस्तार माज जोवा मले छे अने आवा विशिष्ट विस्तार मा जोवा मलती वनस्पतियों ने ते विस्तार नी वनस्पति श्रुष्टी अने प्राणियों ने प्राणी श्रुष्टी कहवाय छे आप जोईशको छो साग, साल, आमबो, जामबू, हंसराज, अडजुन वगेरे वनस्परती शुरुष्टी पंच मडी मा आवेली छे तथा, चिंकारा, निलगाय, पार्किंग डियर, निलगे भस्तु, हरण, चितल, लीपडो, जंगली कुत्रा, वरू, वगेरे पंच मडी आरक्षित विस्तारनी प्राणी शुरुष्टी छे बाजुमा आप चित्रमा पन जोईशको छो स्थानिक जातियो विद्यार्थियो सांती पुर्वक घार जंगल मा प्रवेस्ता हता तेवामा एक विद्यार्थिये एक विशार खिशकोली ने जोई ने आश्चर जकित थेई गयो तेने अन्य विद्यार्थिये ने ते बतावी आ खिशकोली नी पूचली मोटी पीछाकार छे तेना विशे अधिकारी स्री माधवजी ए जणावियो के तेने विशार खिष्कोली कहे छे अने ते आ विश्तार नी स्थानिक जाती छे एवोज एक बिजु भुरुक्ष जंगली आमबो वनस्पतियो अने प्राणियो नी एवी जातियो के जे कोई एकज क्षित्रमा विशिष्ट रुपे जोवा मले तेने स्थानिक जाती कहे छे ते कोई अन्य विस्तारमा प्राकृतिक रुपे जोवा मलती नती कोई विशिष्ट प्रकार्नी वनस्पतियों ते मजब्राणियों कोई विस्तार, राज्य तथा देख्स नी स्थानिक जाती होईशके छे अधिकारी श्री माधव जीए पंजमडी जेवावरण आरक्षित सित्रमा आवेला साग औने जंगली आमबाना जाडने बतावीने स्थानिक वनस्पतियों नू उदाहरण आप्यू बाईसन links जंगली बड़ भार्तिय विशार खिश्कोली औने उर्ती खिश्कोली आ विस्तार ना स्थानिक प्राणियों छे अध्यापके तेमना नीवास लेके रैठाण नो नास्तवा थी औने वस्तिवधारा थी औने त्या नवी जातियोंने लाववा थी स्थानिक जातीना कुद्रती निवास अने तेमना अस्थित्वने पण जोखम थै शके छे तेवू मार्गदर्शन आपियू जाती ए सजीवोनी वस्तीनो एवो समूँ छे के जे एक बिजासा थे आंतर प्रजनन करवा माटे शक्षम होई छे तेनो अर्थ एछे के एक जातीना सब्वियो अन्य जातीयो सिवाई मात्र पुतानी जातीना सब्वियो साथेज प्रजननक्षम संत्यतिनो निड्मान करी शके छे एक जातीना सब्वियो सामान्य लक्षणों धरावे छे वन्य प्राणी अब्यारण एक विद्यार्तिये पंच मढीमा बौड उपर वन्य प्राणी अभ्यारण्य लखे लूँआ छिव तेने प्रोफेसर ने जणाव्यू के आरक्षित जंगलों नी जेम कितलाक ऐवा विस्तारों छे के जया वन्य प्राणीयों सुरक्षित तेमज संरक्षित रहे छे तेने वन्य प्राणी अभ्यारण्य कहे छे अधिकारी स्री माधव जी जणावे छे के अभ्यारण्य एक एवी जग्या छे के जया प्राणियोंनों सिकार करवो तथा तेने पकड़वा एटे कैद करवा माटे संपूर्ण प्रतिबंद होई छे खिटलाक महत्वपुर्ण संकत मा मुकायेला जंगली प्राणियों जेवाके कालू हरन, स्वेद आखुवारू हरन, हाथी, सोनेरे बिलाडी, गुलाबी शिर्षवारू बतक, गडियार, कादमा रहतु मगर, अजगर, घेंडा, वगेरे आपना वन्य प्राणियों प्राणियों मा आगवा विस्तारो, मोटा सपाट जंगलो, पहाडी जंगलो, तथा मुटी नदियों ना मुखत्रिकौन प्रदेशों नी जाडी वारी जमीन, तथा जाडीयों जोवा मळे छे अपसोस्त नी वाद एचे के संवरक्षित जंगलो पन वन्य प्राणियों माटे सुरक्षित नथी, कारण के तेनी आसपातना क्षित्रमा रहवा वारालोको, तेनो अथी उप्योग करीने नश्ट करीदे छे विद्यार्थियों ने तेमनी प्राणि संगलले नी मुलाकात याद करवामा आवे छे ते वो याद करे छे के प्राणि संगलले पन एव स्तान छे के ज्या प्राणियों ने रक्षन मले छे परन्तु ते कुद्रती दिते रहिशकता नथी नचिक ना प्राणियों ने कई परिस्तिती मा राखवामा आवे छे तेनो अलोकन करी विचारो के शु ते प्राणियों ना जीवन माटे योग्य छे शु प्राणियों कुद्रती निवास्थान करता कुत्रिम निवास्थान मा सारेवी ते रहिशके छे तमारा मत मुझब प्राणियो तेना कुद्रती निवास्तानमा आराम्थी वस्वाट करिशके के प्राणी उद्यानमा तेना विशे विचारो आप आठनो भाग बे आवता विडियो मा अस्तो